हेलो फ्रेंड्स, घर पर मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही tasty वाली नमकीन। तो आप देखो मैं ये कैसे बनाती हूँ। पहले डालूँगी एक चम्मच घी और थोड़ी सी हल्दी। सबसे पहले मैं इसमें डालूँगी अपने पोहे और इसे हम जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता तब तक इसे हम इसमें ही चलाते रहेंगे दो चार मिनट के लिए। ये बहुत ही अच्छी नमकीन बनेगी, बिल्कुल ही मार्केट स्टाइल में बनेगी। घर में ट्राई करना आपके बच्चों को, सबको, घर वालों को बहुत ही अच्छी लगेगी। घर में कोई गेस्ट आ जाता है तो उसके सामने भी अगर आप इसे सर्व करते हैं तो बहुत होममेड नमकीन है जो वो सब पसंद करेंगे। तो आप घर में ट्राई ज़रूर करना फ्रेंड्स। ये देखो इसे मैं तब तक चलाऊँगी जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। दो चार मिनट में ही इसका कलर जो है वो देखो ये सारा कलर इसका चेंज हो चुका है। तो इसे निकाल लूँगी। अब मैं कढ़ाई में डालूँगी घी और साथ में डालूँगी हल्दी। अब इसमें ऐड करूँगी मैं फूल मखाने और इसे भी मैं तब तक चलाऊँगी जब तक ये क्रिस्प नहीं हो जाते। तो ये बहुत ही बढ़िया नमकीन बनकर फ्रेंड्स तैयार होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। तो ये देखो फुल मखाने चलाऊँगी। जब तक ये अच्छे से क्रिस्प नहीं हो जाते, इसे सात आठ मिनट के लिए हम ऐसे ही चलाते रहेंगे। और थोड़ी देर के बाद मैं इसे चलाती रहूँगी और मैं चेक करके देखूँगी कि अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल दूँगी इसके अंदर, ताकि इसका जो टेस्ट और फ्लेवर और भी बढ़िया निकल के आए। इसे चेक कर लिया है, ये अच्छे से तैयार है, क्रिस्प हो चुका है, इसे निकाल लूँगी बड़े बर्तन में। अब ये देखो मैं अब पोहा जो है हमारा उसे फ्राई करूँगी। कढ़ाई में घी गर्म था, छन्नी में डाल के थोड़ा थोड़ा करके इसे मैं फ्राई करूँगी ताकि ये जले नहीं। तो ये देखो ये भी मैं निकाल लूँगी बड़े बर्तन में। अब मैं इसके बाद डालूँगी बादाम, इसे थोड़े से फ्राई करूँगी। अब इसमें ऐड करूँगी मैं काजू। ये फ्रेंड्स बहुत ही अच्छी नमकीन टेस्ट में भी आप खा के देखना, बिल्कुल बाजारी स्टाइल में लगेगी आपको। काजू भी ऐड कर दिए। अब इसमें मूंगफली ऐड करूँगी मैं। ये सब डालने के बाद मैंने इसमें भुने हुए चने डालने हैं थोड़े से और साथ में चने की दाल, इसको भी थोड़ा फ्राई करके, और ये भी हाफ़ कटोरी थी तो इसे भी फ्राई करके इसके अंदर ऐड करूँगी। और अब इसके बाद इसका तड़का तैयार करेंगे। घी डालकर एक चम्मच उसमें डालूँगी मैं हींग सबसे पहले, क्योंकि उसके साथ नमकीन का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। और साथ ही इसमें डालूँगी मैं राई एक चम्मच भर के। उसके बाद डालूँगी कड़ी पत्ता और साथ में ही हम इसमें डाल देंगे अपने थोड़ा सा टेस्ट के हिसाब से नमक, क्योंकि पहले भी मैंने थोड़ा सा डाला हुआ था तो उसके हिसाब से डालूँगी, क्योंकि फुल मखाने में थोड़ा नमक था तो इसलिए नमक थोड़ा हिसाब से डालेंगे। और साथ में डालूँगी थोड़ी सी लाल मिर्ची। मैं इसे स्पाइसी बनाना चाहती हूँ तो लाल मिर्ची डाल रही हूँ, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और थोड़ी सी हल्दी डालूँगी और काली मिर्ची और गरम मसाला। ये सब डालने के बाद हम इसे गर्म होने तक अच्छे से चलाएंगे।
जब तक ये अच्छे से आ, हमारा बिल्कुल क्रिस्प ना हो जाए पत्ते, तब तक हम इसे चलाते रहेंगे फ्रेंड्स। इसे ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बस दो चार मिनट में ये तड़का तैयार हो जाता है इसका नमकीन का। तो ये देखो फ्रेंड्स, ये गर्म होना शुरू हो गया है। इसमें थोड़ी सी काली मिर्ची मैंने और डाली थी फ्लेवर के लिए, क्योंकि काली मिर्ची का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। इस तड़के को मैंने अब सारा मिक्सचर में डाल दूँगी और साथ ही मैं इसमें डालूँगी, इसको पहले अच्छे से हिला लेंगे ताकि तड़का सारा मिक्स हो जाए सब में। ये देखो, ये हमारा जो है नमकीन बनकर तैयार है। अब इसमें लास्ट में हम इसमें थोड़ा सा बस डालेंगे चाट मसाला कि फ्लेवर के लिए, कि ये बहुत ही चाट मसाला डालने से बहुत ही tasty बनता है। अब ये हिल गया है तो इसमें मैं चाट मसाला डालूँगी एक बड़ा चम्मच भर के, और साथ ही इसके डालूँगी एक चम्मच चीनी, जिसको मैंने पाउडर फॉर्म में तैयार करके रखा हुआ था। हाथों से इसको मैं हल्का हल्का सा हिलाऊँगी। तो ये देखो, ये नमकीन बनकर मेरी तैयार है, बहुत ही tasty बनी है फ्रेंड्स, बहुत ही क्रिस्पी है। आप इसे खाकर देखना, आपको भी बहुत अच्छी लगेगी फ्रेंड्स। इसे मैं ठंडा होने के बाद इसे एक कंटेनर में बंद करके रख लूँगी, स्टोर करके रखूँगी, ताकि इसे मैं जब भी चाय के साथ, नाश्ते के साथ किसी को सर्व करना चाहूँ तो इसे कर सकूँ। अगर आपको मेरी वीडियो फ्रेंड्स अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। मेरे चैनल को जितना हो सके शेयर करो और लाइक कमेंट करो फ्रेंड्स। ये।